हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं माइक्रोबायोलॉजी, जो कि बी फॉर्म थर्ड सेमेस्टर का एक सब्जेक्ट है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। इस सब्जेक्ट में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा इसके सेकेंड यूनिट का जो टॉपिक है एक identification of bacteria using staining staining technique. मतलब स्टेनिंग टेक्निक का यूज करके हम बैक्टीरिया को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, उसे कैसे पहचानते हैं। तो स्टेनिंग के कुछ प्रोसेस है, जैसे सिंपल और या फिर gram staining, acid fast staining and biochemical test. ये सारे प्रोसेस है जिसको लगाकर हम बैक्टीरिया को आइडेंटिफाई करते हैं। तो चलिए जानते हैं स्टेनिंग को। फ्रेंड्स, स्टेनिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू, जिसके ज़रिए हम करेक्ट आइडेंटिफिकेशन कर पाते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म का। चूँकि बहुत सारे ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो कि हम, जिसका जो कलर होता है वो उसका कुछ स्पेसिफिक कलर नहीं होता है। तो स्टेनिंग प्रोसेस यानी कि इसमें एक स्टेन का यूज करते हैं। स्टेन एक केमिकल सब्सटेंस है जो कि कलर प्रोड्यूस करता है, डाई, जिसे हम डाई भी कहते हैं, जिसका यूज करके हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कि उसके जो फंडामेंटल स्ट्रक्चर होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म के, उसे जान पाते हैं, माइक्रोस्कोपिकली उसे स्टडी कर पाते हैं, ठीक ना। मोस्ट ऑफ बैक्टीरिया क्या होते हैं, वो क्वाइट कलरलेस होते हैं और ट्रांसपेरेंट भी होते हैं एंड हैव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है बैक्टीरिया का वो सिमिलर होता है that aqueous fluid, aqueous fluid के बराबर ही उसका ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो पाता है, जिसकी वजह से हम उसे एनालाइज, उसे देख नहीं पाते क्लियरली, उसे हम ऑब्जर्व नहीं कर पाते। तो उसे ऑब्जर्वेशन, बेस्ट ऑब्जर्वेशन के लिए ही हम ये स्टेनिंग प्रोसेस का यूज करते हैं और इसमें स्टेन यूज किया जाता है। अगर हम बात करें मोस्ट ऑफ स्टेन की, तो मोस्ट ऑफ डाई की, तो एनिलीन डाई काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है, फ्रिक्वेंटली यूज किया जाता है स्मॉल स्केल पे बैक्टीरिया के स्टडी के लिए, ठीक ना। और इसका नेक्स्ट पॉइंट है, स्टेनिंग एक ऐसा टेक्निक है जो कि माइक्रोस्कोपिकली क्या करता है, इन्हांस कर देता है बैक्टीरिया के कॉन्स्ट्रैक्ट ऑफ माइक्रोस्कोपिक इमेज। मैंने आप लोगों के साथ पहले ही डिस्कस किया कि कुछ बैक्टीरिया को क्या करते हैं हम स्टेनिंग प्रोसेस के जरिए और उसमें स्टेन का यूज करके उसके जो इमेज होता है माइक्रोस्कोपिक इमेज, उसको बढ़ा दिया जाता है, इन्हांस कर दिया जाता है, मतलब मॉडिफाइड कर दिया जाता है, जिसके ज़रिए उसका जो ऑब्जर्वेशन होता है बैक्टीरिया को जो हम स्टडी करते हैं, उसके सेल वॉल को, उसके थिकनेस को, या फिर उसके किसी और स्ट्रक्चर को और पार्ट को, तो वो क्या होता है, इन्हांस इमेज की वजह से हमें क्लियरली स्टडी हो पाता है, ठीक ना। इसी वजह से हम स्टेनिंग प्रोसेस का यूज करते हैं। इसका स्टेनिंग का एक और डिफिनीशन ये है, स्टेनिंग इज एक क्या है, एक ऑक्सिलरी टेक्निक है जिसको जरिए हम यूज करते हैं microscopic enhance construct of microscopic image. किसी भी बैक्टीरिया के माइक्रोस्कोपिक इमेज को इन्हांस करके स्टडी किया जाता है, तो ऐसे प्रोसेस को हम स्टेनिंग कहते हैं।
बात करें स्टेन की, फ्रेंड्स staining technique में यूज किया जाता है स्टेन, जो कि एक डाई है, ठीक ना, और ये नेचुरल भी होती है और केमिकल सेमी सिंथेटिक भी होती है और केमिकल भी होती है। तो ज़्यादातर तो नेचुरल डाई का यूज किया नहीं जाता है और बेस्ट यानी बेटर से ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर इमेज के लिए केमिकल कंपाउंड का ही डाई के रूप में यूज किया जाता है। तो स्टेन एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि एडहर्ड हो जाता है सेल वॉल पे। बैक्टीरिया का जो सेल होता है, सेल मेम्ब्रेन, उस पर ये जाके एडहेयर हो जाता है, मतलब एक लेयर टाइप का बना लेता है, ठीक ना। उसके अब और गिवन सेल कलर, और सेल को उसका कलर कर देता है। हमने पीछे देखा कि बहुत सारे बैक्टीरिया क्या होते हैं, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है, तो वो कलर स्टेन क्या करता है, उसके एडहेयर होकर उसके इमेज को क्लियरली शो करता है, ठीक ना। The presence of colour gives cell significant contrast so that they are much more visual. वो काफ़ी ज़्यादा विजुअल हो जाते हैं स्टेन की वजह से। बात करें तो they are use to differentiate different type of organism. ये हर अलग-अलग ऑर्गेनिज्म के लिए स्टेन का यूज अलग-अलग होता है, अलग-अलग केमिकल डाई का यूज करते हैं अलग-अलग ऑर्गेनिज्म के लिए। staining technique आती है, सबसे पहले स्टेनिंग आ गई जो कि एक प्रोसेस थी, उसके बाद स्टेन आ गई जो कि डाई है, और अब आती है staining technique. तो staining technique की बात करें फ्रेंड्स तो ये दो टाइप की होती है, direct staining, negative staining. Direct staining की बात करें तो इसमें होता क्या है, the organism is stained and background is left unstained. Organism क्या हो जाते हैं, स्टैंड हो जाते हैं, मतलब कलर हो जाता है और उसका बैकग्राउंड कलर नहीं हो पाता है। जबकि निगेटिव स्टेनिंग में क्या होता है, बैकग्राउंड उसका स्टैंड हो जाता है और ऑर्गेनिज्म स्टैंड नहीं हो पाता है। तो staining technique दो टाइप की हो गई, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। स्टेनिंग के बाद आती है फिक्सिंग। सबसे पहले हम स्टेन किए, डाई लिए, उसके बाद डाई लेकर हम जो प्रोसेस किए बैक्टीरिया को कलर करने का, उसे हम स्टेनिंग किए और स्टेनिंग कहते हैं। और स्टेनिंग में जो टेक्निक यूज की जाती है उसे staining technique कहते हैं, जो कि दो टाइप की होती है, डायरेक्ट स्टेनिंग और इनडायरेक्ट। उसके बाद क्या किया जाता है, स्लाइड को फिक्स किया जाता है माइक्रोस्कोप पे, तो उसी को हम फिक्सिंग कहते हैं। तो फिक्सिंग में mainly before staining it is essential to fix the bacteria sample on the slide. हम स्लाइड पे बैक्टीरिया के सैंपल को फिक्स करते हैं, उसके बाद ही हम इसको ड्राई करने के बाद इसको ऑब्जर्व करते हैं, ठीक ना। तो ये सारे प्रोसेस रहे। अब चलिए जानते हैं काइंड ऑफ स्टेन की। स्टेन कितने टाइप की होती है, तो सिंपल स्टेन होती है, इसके टोटल तीन टाइप है, सिंपल स्टेन, डिफरेंशियल स्टेन और स्ट्रक्चरल और specific stain. Simple stain most common होती है, इसके बाद डिफरेंशियल स्टेन दो टाइप की हो जाती है आगे चल के, ग्राम पॉजिटिव के लिए अलग और ग्राम निगेटिव के लिए अलग। या फिर इसमें ये हो जाती है कि मतलब आप लिक्विड स्टेन का यूज कर रहे हो या फिर सॉलिड स्टेन का यूज कर रहे हो। उसके बाद जो नेक्स्ट होता है इसका स्ट्रक्चरल और स्पेसिफिक, ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स बैक्टीरिया के या फिर बहुत बारीकी से जब आप स्टडी करोगे तो उसमें ही हम इस यूज करते हैं स्पेस सॉरी स्पेशल स्टेन की।
बात करें सिंपल स्टेन की तो फ्रेंड सिंपल स्टेन जो है वो एक स्टेनिंग, सिंपल स्टेनिंग ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि इन्वॉल्व किया जाता है इमर्ज the sample. जो हम बैक्टीरिया का जो सैंपल प्रिपेयर करते हैं स्टडी करने के लिए, उसमें क्या करते हैं, इमर्ज कर देते हैं, डुबो देते हैं इन डाई सॉल्यूशन। डाई सॉल्यूशन में उसे डुबो कर followed by rinse and observation. उसके बाद उसको ड्राई करते हैं, रिंस वॉश कर देते हैं, उसके बाद ही उसको एब्जॉर्ब किया जाता है। सिंपल प्रोसेस में कोई कॉम्प्लेक्स हम स्टेप यूज नहीं करते, बहुत ही आसानी से होता है। एक साइड में हम डाई प्रिपेयर कर लिए, जो बैक्टीरिया के स्टडी करने के लिए कर रहे हैं उस बैक्टीरिया का स्पेसिफिक डाई होता है, स्पेसिफिक डाई प्रिपेयर कर लेते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, बैक्टीरिया का जो सॉल्यूशन है, सैम्पल सॉल्यूशन जो हमें दिया गया है स्टडी करने के लिए, उसको लेते हैं और स्लाइड पे हम क्या करते हैं, सबसे पहले सैंपल को इमर्ज डालते हैं, उसके बाद ऊपर से उसमें डाई डाल देते हैं, उसके बाद उसको ये ड्राई करते हैं, रिंस कर देते हैं, रिंस में, ठीक। उसके बाद उसको ड्राई करने के बाद दोबारा से उसको ड्राई करने के बाद हम उसको ऑब्जर्व करते हैं। तो सिंपल प्रोसेस बहुत ही ईजी होता है, इसमें ज़्यादा वो झमेला का यूज है नहीं। Simple staining technique is use to study the morphology better. Friends morphology का मतलब होता है उसके स्ट्रक्चरल स्टडी को ही हम मॉर्फोलॉजी कहते हैं। उसके जो अपर स्टडी हो गया या फिर या इनर स्टडी, स्ट्रक्चर के बेस पे जो स्टडी करते हैं, तो सिंपल स्टेनिंग क्या करता है, उसको बेहतर बना देता है। To show the nature of the cellular contents, bacteria का जो सेलुलर कॉन्टेंट्स होता है उसका अलग अलग पार्ट हो गया, जैसे हिस्सा होता है छोटा छोटा, उसके लिए बेटर स्टडी करते हैं, ठीक ना। मेथड, उसके बाद आती है sim method of staining. Simple staining में कौन कौन सी मेथड का हम यूज करते हैं, तो इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले फ्लोट the सीमेयर, हम सीमेयर को बनाते हैं, उसके बाद उसको फ्लोट कर देते हैं, मतलब उड़ेल देते हैं मिथाइल ब्लू जो कि यूज किया जाता है as a dye, as a stain, simple staining process में। उसके बाद उसको दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं, उसके बाद उसको पोर कर देते हैं, डुबो देते हैं स्टेन को। स्टेन को किस चीज़ में डुबोएंगे, डाई में, और उसके बाद उसको एयर ड्राई के लिए उसको अलाउ करते हैं, और जो है staining position and by this the organism will retain methyl blue stain. उसके बाद ऑर्गेनिज्म जो होती है वो मिथाइल ब्लू स्टेन की कलर में आ जाती है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है methyl blue staining is use to make our clearly morphology. मैंने आपके साथ पहले ही स्टडी किया, कुछ ऑर्गेनिज्म के लिए क्लियरली मॉर्फोलॉजी होती है, जैसे इन्फ्लुएंजा हो गई, इन सी एस एफ, या फिर गोनोकॉकी हो गई, यूरेथ्रल पस में जो कि होती है, यूज की जाती है। इसको एक इमेज के थ्रू समझते हैं। देखिए देखिए ये एक स्लाइड है, स्लाइड पे सबसे पहले ये क्या डाला हुआ है, सीमियर डाला हुआ है। सीमियर को के बाद हम इस पर मिथाइल ब्लू जो रिएजेंट है, जो डाई है, हम इसको डालते हैं और डाई को डालने के बाद इसको स्टेन को वेरी वॉश कर देते हैं, रिंस करते हैं। ड्राई होते होने के बाद उसको रिंस कर दिया जाता है।
रिंस में या फिर तो वॉश करते हैं या फिर वाटर से या फिर ये अल्कोहल से भी कभी कभी वॉश किया जाता है और उसके बाद उसको ड्रॉपलेट्स को केयरफुली ड्राई करके हम स्टडी करते हैं। तो ये सिंपल स्टेनिंग का प्रोसेस हो गया, ड्राई हो जाने के बाद स्टडी करना। उसके बाद नेक्स्ट जो प्रोसेस थी वो थी डिफरेंशियल स्टेनिंग। डिफरेंशियल स्टेनिंग भी एक बैक्टीरिया का मॉर्फोलॉजिकल स्टडी करने के लिए यूज किया गया, लेकिन हम सिंपल स्टडी सिंपल स्टेनिंग में भी क्या करते हैं, बैक्टीरिया के मॉर्फोलॉजी को ही स्टडी करते हैं और डिफरेंशियल स्टेनिंग में भी वही। लेकिन डिफरेंशियल स्टेनिंग का यही एक फ़ायदा है कि इसमें हम दो तरीके के स्टेन को, सैंपल को एक साथ ऑब्जर्व कर सकते हैं डिफरेंशियल स्टेनिंग में। चाहे वो आपने सीमियर सॉल्यूशन लिया हो वो सॉलिड भी हो सकता है या फिर वो लिक्विड, तो सॉलिड लिक्विड दोनों को एक साथ स्टडी किया जा सकता है इस डिफरेंशियल स्टेनिंग प्रोसेस में। फ्रेंड्स, इसका फर्स्ट पॉइंट है differential stain use two or more stain. एक साथ हम दो या दो से अधिक स्टेन को स्टडी कर सकते हैं। Allow cell to categorize into various group, ठीक ना। Both the technique allow observation of cell का मॉर्फोलॉजी हो या फिर सेल का शेप हो, या differential staining usually provide more information about characteristic of cell wall, जैसे कि थिकनेस। डिफरेंस सिम सिम ये सिंपल स्टेनिंग में तो अपन सिर्फ जान पाते हैं, ठीक ना, ज़्यादा कुछ डीपली नहीं मिल पाता, लेकिन डिफरेंशियल स्टडी में हम बहुत कुछ जान पाते हैं, जैसे कि सेल वॉल का थिकनेस क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, या फिर अरेंजमेंट क्या है, ये सारी चीज़ें हमें पता चलती है डिफरेंशियल स्टेनिंग से। ग्राम स्टेनिंग क्या है कि ये एम्पेरिकल मेथड है differential bacterial specific into two large group. दो लार्ज ग्रुप में बैक्टीरिया को बांट दिया जाता है, जैसे gram positive and gram negative. ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन के थिकनेस के बेस पे बांटा जाता है। हैंस यही टेक्निक को, डिफरेंशियल टेक्निक staining technique को ही हैंस क्रिस्टियन ग्राम ने डिस्कवर किया था, इसलिए इसे हम हैंस क्रिस्टियन ग्राम टेक्निक के नाम से भी जाना जाता है। ये कभी-कभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कॉम्पिटेटिव एग्जाम या फिर सेमेस्टर के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। ग्राम स्टेनिंग की प्रिंसिपल जाने, जो कि सिंपल स्टेनिंग के अंदर ही आती है ग्राम स्टेनिंग, ठीक ना, उसी का है। तो ग्राम स्टेनिंग में होता क्या है, it is based on composition of cell wall. Gram staining बढ़ जाती है सेल वॉल के बेस पे, जैसे gram positive gram negative cell wall के सेल मेम्ब्रेन के थिकनेस के बेस पे इसे डिवाइड किया गया, उसीलिए इसे कहा गया बेस्ड ऑन कंपोजिशन, मतलब बनावटी सेल वॉल का जो बनावट है उस पर निर्भर करता है ये। Gram staining use to crystal violet, जैसे हमने सिंपल स्टेनिंग में हमने स्टेन का यूज किया था, वो स्टेन था मिथाइल ब्लू, और इसमें हम यूज करते हैं डिफरेंशियल स्टेनिंग में क्रिस्टल वायलेट का, जो कि एक रिएजेंट है, कलर प्रोड्यूस करता है, एक डाई है, तो स्टेन की तरह इसे यूज किया जाता है सेल वॉल के लिए। आयोडीन एज मॉर्डेंट, ठीक ना, इसमें और मॉर्डेंट के तौर पे आयोडीन का यूज किया जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट है gram positive bacteria stain dark blue और वायलेट। अगर हम क्रिस्टल वायलेट का यूज करते तो जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होती है वो, वो कलर प्रोड्यूस करता है, वो ब्लू और या फिर वायलेट कलर प्रोड्यूस करेगा। Their cell wall is typically rich with peptidoglycan. इसका ब्लू कलर प्रोड्यूस करने का वजह है कि इसका जो सेल वाल है उसमें पेप्टिडोग्लाइकन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होती है और lack the secondary membrane, secondary membrane उसमें होती नहीं है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में। और liposaccharide layer found in gram negative bacteria, और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया में पॉली सॉरी पेप्टिडोग्लाइकन की जगह उसमें लिपिडोसेक्राइड का लेयर पाया जाता है। प्रोसीजर की बात करें तो डिफरेंशियल स्टेनिंग प्रोसेस में ये प्रोसेस का प्रोसीजर टेन स्टेप में यूज किया जाता है। सबसे पहले तो हम सीमियर बनाते हैं और स्लाइड को क्लीन करते हैं। क्लीन करने के बाद हम स्टेन करते हैं क्रिस्टल वायलेट जो कि थर्टी सेकेंड तक रखा जाता है, मतलब डाई स्टेन इसका मतलब हो गया स्लाइड पे डाई को डाल देना और उसको थर्टी सेकेंड के लिए छोड़ देना। उसके बाद उसको वाटर से धो देते हैं, भिगो देते हैं। भिगोने के बाद उसमें हम फिल्म को फ्लोट करते हैं, मतलब जो हमने सीमियर बनाया है उसको स्लाइड पे डाल देते हैं। और उसके बाद फिर से कुछ समय थर्टी सेकेंड बाद उसको हम रिंस कर देते हैं वाटर के साथ, भिगोते हैं। उसके बाद जो डिकोलराइज हो जाती है सैंपल को डिकोलराइज करना होता है हमें छठे स्टेप में, जो कि 95% अल्कोहल के साथ यूज किया जाता है। वहीं इसके बाद जो हमें किया जाए फिर से उसे वाटर के साथ रिंस करना होता है। उसके बाद counter stain with staining for thirty to twenty second के लिए उसको काउंटर स्टेन किया जाता है। उसके बाद फिर से वॉश करते हैं हम। उसके बाद बोल्ट ड्राई करते हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा ड्राई कर देना होता है। उसके बाद हम उसको एग्जामिन करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं किसके अंदर, माइक्रोस्कोप के अंदर। तो ये सारे प्रोसेस रहे दस प्रोसेस डिफरेंशियल स्टेन के। इसमें कुछ स्टेप भी ग्राम स्टेन के लिए रहा जो कि दे रखा है आपको, इनिशियल स्टेन, मॉडरेट, डिकोलराइजेशन और रिजल्ट आता है। उसके बाद ग्राम स्टेन का जो पर्पल कलर शो करता है, रिमेनिंग पर्पल, ये केमिकल का यूज किया गया और ये ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया इस तरह के कलर प्रोड्यूस करते हैं staining technique के थ्रू। हमारा जो थर्ड स्टेप था वो है एसिड फास्ट स्टेनिंग। फर्स्ट में हमने देखा, आपके साथ डिस्कस किया सिंपल स्टेनिंग, सेकेंड में मैंने आपके साथ डिस्कस किया डिफरेंशियल स्टेनिंग, अब है एसिड फास्ट स्टेनिंग इसका नेक्स्ट पॉइंट। तो इसके अंदर बात करें तो एसिड फास्टनेस एक फेनोमेना है जो कि that is found in certain type of bacteria. ये सारे बैक्टीरिया में नहीं पाए जाते, ये कुछ सर्टेन टाइप, कुछ स्पेसिफिक टाइप के बैक्टीरिया में ही पाए जाते हैं। इसमें होता क्या है, Where they resist the process to with decolorization that occur when acid is use wash. हमने क्या किया था, पहले वाटर से वॉश करते थे या फिर अल्कोहल से, लेकिन एसिड फास्ट में हम एसिड से वॉश करते हैं और एसिड से वॉश करते ही स्टेनिंग की वजह से जो कलर आता है वो डिकलराइज हो जाता है और बहुत ही फास्ट होता है ये प्रोसेस, ठीक ना, इसलिए हम इसको एसिड फास्ट स्टेनिंग कहते हैं। This is why the term given to them is acid fast. चूँकि इसमें एसिड से वॉश किया गया था इसलिए इसी टर्म को हम एसिड फास्ट के नाम से जानते हैं। One would be use term colour fast, या फिर हम इसको कलर फास्ट भी कह सकते हैं एसिड फास्ट को। For cloth that does not leak colour when wash, ठीक है ना। The most common type of acid fast bacteria जो कि मायोबैक्टीरियम है, जो कि टीबी कॉज करता है ट्यूबरक्लोसिस के लिए। तो ये रहा एसिड फास्ट। एसिड फास्ट का हम प्रोसेस देख सकते हैं। सबसे पहले तो हम पॉर करते हैं, ठीक ना, carbol furnish on the slide पे हम इसको पॉर कर देते हैं कार्बोल फर्निश को। उसके बाद हम हीट करते हैं अंटिल स्टीम, जब तक कि स्टीम ना निकलना, भाप ना निकलना स्टार्ट हो जाए। उसके बाद हम उसको स्टेनिंग करते हैं तीन से पाँच मिनट के लिए, ठीक ना। लेकिन स्टेनिंग के बाद उसे हम ड्राई नहीं करना होता है। उसके बाद वॉश कर देते हैं वाटर के साथ, डिकोलराइज हो जाती है जो स्टेन है वो यूज करते हैं डिकोलराइज के लिए एसिडिक अल्कोहल का डिकोलराइजेशन के लिए, और 10 से प-, 20 सेकंड के अंदर यूज किया जाता है उसे। उसके बाद changing twice and counter stain for two to two minute के लिए मिथाइल ब्लू रिएजेंट का यूज किया गया इसमें भी, या फिर मालाचिट ग्रीन का यूज किया जाता है as a dye as a stain. तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इमेज के थ्रू ये समझ सकते हैं मिथाइल ब्लू स्ट्रेन का यूज किया जाता है। कुछ एसिड फास्ट बैक्टीरिया दिया गया है जैसे ट्यूबरक्लोसिस, स्ट्रेप्टोकोकी, ये सारे बैक्टीरिया रहे, स्टेनिंग का ये प्रोसेस रहा। फ्रेंड्स तो इस टॉपिक में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करें। Thanks for watching my video. Thank you.